तो ये जो प्रभू शर्वत्र व्याप्त है संपूर्ण प्राणियों में इस्थित है परंतु ये वही अनुभो करशकता है जो उनका आस्थ्रे लेकर भजन में लगाएं ये अध्यात्म खिलवार नहीं भाई ये अध्यात्म बाहरी चमतकार नहीं है बाहरी शुविधाओं का भोग अध्यात्म नहीं है बाहरी शुविधाओं पुन्न के भावशे मिलती है तुम्हारा पुल्ण शुब जोरदार है तो बाहरी शुविधाओं को हरन कर लेगा पुल्ण पाप का बल भजन के उपर नहीं पड़ता इसलिए इस जन्म में भगवत प्राप्ति हो तो इसमें प्रारप्ध जो पुल्णे पाप का है कोई प्रभाव नहीं डाल सकता पुल्णे बल से खुब भई भोगड जाए या पाप बल से सवपरन हो जाए कोई फरक नहीं पड़ता वो हुपाशक भजन बल से युक्त रहता है अब जो भजन नहीं करते हैं तो है शब रूपों में भगवान है अब जो भगवान कह रहे हैं यह थोड़ी समझ की बात है या करें मतिस्ठान सरवूता निन नचाहम तेसो वस्थिता मैं उनमें नहीं हूँ और वो मेरे में नहीं अभी क्या करें मयात तत्मिदम सरवं जगद अभ्यक्त मूर्तिना मैही संपुर्ण प्राणियों में इस्तितू चाहे वो पराप्रकति हो चाहे या पराप्रकति हो जीव हो या माया हो मैही मैहूं समझ में आगए क्योंकि बहुत बार शुला है अब इक भगवान बात कह रहे है आश्चरी में कह रहे है नचाहम तेशु वस्थिता पहली बात का मयात तत्मिदम सरवं जगद अभ्यक्त मूर्तिना मैं शौब में बिराज मांगूं पहली बात की बिरुद्ध भगवान या बोले मैं उन्हें में इस्थित नहीं हूँ मैं सब में इस्थित हूँ सब में अब इसमें कह रहे है भगवान नचाहम तेशु वस्थिता मैं उन्हें में इस्थित नहीं हूँ किन में जो मेरा असरे लेकर भजन नहीं कर रहे है जब सिद्धांत में बोलेंगे तो बोलेंगे क्रूर पापी दुष्टात्मा में भगवान बिराजमान है और भगवान याँ स्वयम कह रहे मैं उनमें नहीं हूँ इसका भाव समझें बड़ा सूक्ष्म भाव है जैसे उदारन में समझेंगे आप भगवान ने कहा कि आत्मा का जनम मरण नहीं होता है न कोई जनमता है न कोई मरता है जो आत्म शुरूप है पर अरजुन यदि तुम मानते हो जनम मरत्य को आत्मा का नहीं होता है नजायते मरते एक अधाज़ लेकिन यदि तुम मानते हो तो जातस से ही दुरो मृत्यू जिसका जन्म हो और निश्चित मरेगा दो बात कि न पहली बात में ना किशी का जन्म है ना किशी की मृत्यू है किश्की जो आत्म स्वरूप में इस्तित है उसको यह अनुभोगा लेकिन जो शरीर में इस्तित है जो जातसी द्रोम रते हैं वो जन्मा मरेगा निस्चेत अब यहां बात समयो पहले शब्द में भगवान बता दिया कि मैं सब में हूँ अब फिर कह सकते कि जब भगवान हम में है तो हमारे कल्यान में अब कमी क्या हो शक्ति भगवान ही आकर भी राजमान है भगवान करें मैं उसमें नहीं हूँ किस बात में समझना होगा यदि मैं उसमें इस्थित होता तो जो परिवर्तन उसका होता और मेरा भी होता मैं तो अविनाशी हूँ और वो इस्थित है विनाशी सरीर भाव में तो मैं उसमें नहीं हूँ, उसके भाव में मैं नहीं हूँ, इसलिए मैं नहीं हूँ, सुक्ष्म भाव समझे था, क्योंकि एगर मैं हूँ उसके भाव में, तो मेरा भाव आएगा, मैं अविनाशी हूँ तो वह अविनाशी होगा, मैं चिदानन्द हूँ तो चिदानन्द हो वित्र बुद्धी में शमझ में आएगा उसका परिवर्तन होता है तो मेरा परिवर्तन होता है उसका नास होता है तो मेरा नास होता है उसका अभाव होता है तो मेरा भाव होता है लेकिन मेरा न कभी अभाव होता है न परिवर्तन होता है नात होता है क्यों कि मैं उसमें हूँ ही नहीं किसमें जो मेरा अस्रे लेकर के भजन करते हैं उनको ये अनुभूम आएगा कि मैं उनमें हूँ वो मेरे में हैं और जो मेरा अस्रे नहीं लेते भजन नहीं करते तो वो किसका अस्रे लिए परिवर्दन विनाशील सरीर संसार का इसलिए मैं उनके भाव में नहीं हूँ तो भाव में नहीं तो नहीं है हमारे भाव में भगवान नहीं तो कहीं भगवान नहीं है वो दुष्ट नीच पापी यह सा दर्सन होता है हमारे भाव में भगवान है तो शर्वम खलविदा सब जगे भगवान, बात समझना, मैं नहीं हूँ उनमें, तो कहे दें, परिवरतन सील, अगर सरीर है, पंचभूत है, तो पीछे तो भगवान ने कहा, कि अपरा प्रकति भी मैं हूँ, तो पंचभूत भी तो भगवान है, तो बुले, वो मानता कहा है, वो मानता कहा, उसके भाव में नहीं ना, इसलिए मैं नहीं हूँ, समझ पर होते हुए भगवान ने मना कर दिया कि मैं नहीं हूँ, बोले भगवान क्यों नहीं देख रहे हैं, उनको क्यों नहीं बचा रहे हैं, क्योंकि वा नहीं हैं, नहीं है तो सरवम, सब जगे भगवान, तो मानता कहा हैं, भाव में यदि तुम्हारा भाव है तो भगवान तुम्में रहते हुए भी तुम्में नहीं है है उनी की धरा में हो पर तुम्हारे भाव में नहीं रहा तुम्हारे भाव में नहीं है भगवान जैसे सिल्पिल्ले बाई को कोई आकार विग्रे नहीं दिया था गुरू जी ने ऐसे पत्थर को टुकड़ा दे प्योर पत्थर कोई आकार नहीं और का ये तुम्हारे भगवान श्याम सुन्दर है उनके भाव में आया मेरी भगवान श्याम सुन्दर है चाती से हरदय में लगाएगी रात दिन उन्हीं को प्यार दुलार अब जब बया हुआ तो पती की तरफ हेरी नहीं रही थी पती ने देखा क्या उनसा किसकी छवी क्या तो देखा एक पत्थर का टुकड़ा है हमसे व्या कि अमाजी तरफ तो देखने पत्थर के टुकड़े एक देरे जल में भारी व्याकुलता कूद पड़ी अब तो प्रान त्याग देंगी अपने प्रभू के बिना महिने नहीं ज भांग जिससे बांटी जाती थी वो बट्टा धनाजी को दिया ये भगवान है तुमारे मालक थे तो साली ग्रम हम भगवान को नीचे बैठाल दिया और बट्टा को ओपरे से रख दिया बड़े ठाकुर चाहिए कि छोटे बड़े ठाकुर चाहिए तो हां बड़े वाले उपर स्वामी है ये ले उख बस नहा के इनको नहला देना और पवा के इनको पा लेना साक्षा ठाकुर साथ गूमते थे थे ना भांग के बट्टे में अगर हमारा भाव नहीं तो नहीं है ना उटो भांग के बट्टा कोई स्रीविक्र थोड़ी हमारे लिए नहीं है उनके लिए है बस ये बात समझना है नचमत, स्थान, भूतानी संपूर्ण, प्रानी जो मेरे में नहीं पहले में बताया कि मैं शब में हूँ उसकी बात के विरुद्ध में बोले कि मैं उनमें नहीं हूँ अब इसमें दूशरी बात में सब मेरे में हैं उस बात के विरुद्ध करें वो प्राणी मेरे में नहीं है क्योंकि यदि मेरे में इस्थित होते तो मेरा निर्विकार सुरूप हो निर्विकार हो जाते है बुले नहीं अब ये तो भगवान में इस्थित है ये तो भगवान के शमान है क्योंकि भगवान में इस्थित नहीं है वो विकारों में इस्थित है इसलिए भगवाल कहरे है वो मेरे में इस्थित नहीं है मैं उसम निर्विकार हो जाएगा, प्रभू जैसे परमानंद में है, वैसे परमानंद हो जाएगा, प्रभू सब काल में, सब समय में, सब यक्तियों में है, तो ऐसे ही उसको अनुभव हो जाएगा, मैं ही समय हूँ, जो यहां सो सारी जगत में भेद खतम, तो मैं उनमें इस्थित न नहीं है कौन जो प्रभू शे बीमूख हैं है प्रभू हैं सब में पर जिनके अंदर प्रभू का भाव नहीं है तो प्रभू वहां बिराजमान होकर भी कहते मैं वा नहीं हूं जैसे दुरवाश्य जी को कहा कि जो केवल मेरी अनन्यता में हैं मेरे भजन में हैं वो केवल मुझे जानते हैं तो मैं केवल उन्हीं को जानता हूं देख लो शर्वक के भगवान क्या करें वो मुझे जानते हैं मेरे अनन्यत तो मैं उनका अन के हीरदे लगे है क्या। पिर क्यों कि रहे हिरते को दिया। तो आप निश्चिन्थ हो जाओ तुमने माना कि यहां भगवान नहीं है तुम्हें नहीं हूँ हमाख मुदे हैं नहीं है मालो नहीं है तो भोग रहे हैं जनम्रण को प्राप्थ हो रहे हैं श्री भगवान करे मैं उनमें इस्थित नहीं हूँ मेरे में इस्थित नहीं है बोले अब इनकी भगवान में इस्थिती है भाव वस्तुता शंपुर्ण प्राणियों का उत्पन होना संपुर्ण प्राणियों का पालन होना, संपुर्ण प्राणियों का श्रजन होना और संपुर्ण प्राणियों के रूप में होना ये केवल भगवा नहीं है प्राणियों का भरण पोशन धारण इस्थिती मैं ही हूँ पर जो मेरा भजन नहीं करते मेरा आस्रे नहीं लेते मैं उनके भाव में नहीं हूँ न तो नहीं हूँ जाकी रही भावना जैसी वो मेरे में इस्थित नहीं है इसलिए मैं उनमें इस्थित नहीं हूँ जो मेरे भाव में हैं मैं उनको रोम रोम में अनुभव कराता हूँ कि प्रभु विराजमान कणकण में अनुभव कराता हूँ प्रभु विराजमान इसलिए इस भाव को हम हरदेश से श्वविकार करें हम कभी अकेले नहीं है हमारे साथ प्रभू है किशी भी शमय में ऐसा वो शमय नहीं जा प्रभू नहों तो इस शमय भी प्रभू हमारे है इस शमय यह है समय है हम में भी है सब जगें यहां भी है सब समय में इस समय भी है सब के हैं, वो हमारे भी है ये भाव के बिना भक्ति पुर्ण नहीं होती कभी आप अपने को अकेला मत समझजिए आपके पुर्भू आपके शाहत हैं ये तही समझ सकते हैं जब मुख में नाम चलेगा मुख में हो राम नाम, राम तेरे हाथ में, बंदे तू अकिला नहीं, राम तेरे शाथ में, ये कब अनभो हुआ, जब मुख में, राधावल लवलाल को हरदय ध्यान, मुख नाम, फिर बुल अब किसकी ज़रत पड़ेगी, जब आपको लगेगा प्रभु मेरे शाथ हैं, प्रभु मेरे हाथ में हैं, हाथ का मुतलब होता है, जैसा मैं चाहूँगा, वैसा मेरे प्रभु करेंगे, ये आगे की स्थिती में होता है, जैसा मैं चाहूँगा, पहले तो तुम्हें, जोही जोही प्यारों करें, सोही मोही भावे, ऐसी स्थिती बनानी होगी, फिर भावे मोही जोही सोई सोई करें प्यारे ऐसी स्थिति अपने आप राप्त हो जाएगी प्रभु का आश्रे लेकर निरंतर भजन एक एक शेकिन एक एक स्वास तुमारी बहुत कीमती है प्यारे मानू पचास वर्स तुमने धन कमाया अब आपकी आखिरी श्वास है तो पचास वर्स के बितीत क ये हुए समय में जो धन मिला उस धन से तुम एक सेकंड भी नहीं खरीच सकते हो पचास वर्ष की कमाई हुई संपत्य से तुम एक स्वास भी नहीं बढ़ा सकते हो सोचो तुमारी स्वासे कितनी कीमती है इन स्वासों की शार्थकता है राधा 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 लाडली जू के शरणों का अस्तर लेकर नाम जब कीजिए निहाल हो जाओगे आनंद समुद्र में डूब जाओगे दुख का निशान भी नहीं रहेगा कोई शोक कोई भय तुम्हें इस पर्ष नहीं कर पाएगा बड़ा अस्यर है यहां बाहर कुछ नहीं शुदार ना शाधना से अपनी दृष्टी सुधार नहीं दृष्टी सुधर गई तो किसी सूजवाली आँख ने पहचान की कणकण में जाकी भगवान की उलली त्रिभंगी मुरली मनुवर अपने आराध्य देव को शर्वत्र देखता है जड़ चैतन कछू नहीं दीखत जित दीखत तित श्याम समझो शिनरहरदास जी बड़े महापुरुष्वे वो कहरे जड़ चैतन कछू नहीं दीखत हमें तो जड़ चैतन दिखाई दे रहा है गुण दोष दिखाई दे रहा है यह हम अभी मुहांदकार में दृष्टी से युक्त है अभी ज्यान का प्रकाश नहीं हुआ भगव कह रहे हैं कि हे परमत परजुन जो मेरे इस धर्म की महिमा पर मेरी इस बात पर श्रद्धा नहीं रखते वो कभी मुझे प्राप्त नहीं कर पाते वो मृत्यू रूपी संसार चक्र में बार बार जन्मते मरते रहते हैं श्री भगवान कहरे हैं अपने लोग देखो अरबो जन्म हो गए बार बार जन्म बार बार मरण शंसार धर्मई विमुही माना यह संसार प्रकति ऐसा है कि हमें घसीट लेता है और मोहित कर लेता है बिल्कुल ऐसा सत्य लग रहा है बड़े आस्चर की बाद कि यह सरीर सत्य है और इसी सरीर से कई सरीरों को फूका जाता है लिष्तेदार नातेदार, बिवहारी, पुत्र, पत्नी, कोई भी पधारा तो उसको ये ग्यान नहीं हो रहा कि इस सरीर नाशवाना इसकी ये दुर्दशा होती थोड़ी देर के लिए भले वो दूसरों का जो कोई रोता है न तो समझाते भाईया, ऐसे ही है, सबका सरीर ऐसे ही नश्ट होगा, हमें तुम्हें भी मरना पड़ेगा यही गती होती है, अब चुपा जाओ, जितने हैं, उन्हीं में राग कर लिए दो लड़के बचे हैं, उन्हीं को प्यार दुलार करो, यह नहीं कहता कि शाफ देख रहे हो क्या हो, और वो गाते भी चलते हैं सत्य बात के तें राम नाम शत्य है, शत्य बोलो मुक्ति है, भगवान का नाम परम सत्य है ये सब लोग दियात में ही गाते हैं जब सव ले जाते हैं तो शवयात्रम गाते राम नाम शत्य है पर श्वयकार नहीं करते हैं किवल गाते हैं श्वयकार कर ले कि शत्य तो किवल हरेर नामई हरेर नामई हरेर नामई वे किवल अब शत्य तो केवल भगवान का रम्त जीवन सार्थक हो जाए पर बड़े आश्चर की बात है ये अपने शरीर को शत्य मानते हैं कुटुम्बियों के सनेह को शत्य मानते हैं धन शंपत्य को शुकरूप मानते हैं उत्पत्य विनास्चिल प्रतिछन परिवर्तन सील और फिर बार बार दुखशुक जनम मरण परिवर्तन ये प्राक्थ होता रहता है जिश्य प्रतवतन श्योन में जाते हैं उस यून में आशक्त हो जाते हैं अरे थोड़ा तो विचार करो कब तक कोई हां टिकने का इस्थानी नजर नहीं आ रहा है माता पिता के चरणों में सर रख कर श्वतंत्रों करके तो कितने दिन वो अंतर ध्यान हो जाएंगे हो किसको हम माने अपना क्या अपना माने चलो शरीर को लेके श्वत्र कम नस्ट हो जाए कोई एक तो ऐसा होना चाहिए जो मेरा अविनाशी मित्र हो शदा-शदा मेरी रक्षा करे मुझे शुक प्रदान करे जब ऐसी मांग होगी तो वो केवल एक निकलते हैं प्रभू दूसरा कोई नहीं पूरी स्रिष्टी को चानने के बाद एक ही बात समझविया जाती है कि केवल एक हमें प्यार करने वाले हमारे निरंतर समी प्रहने वाले हमारे अहेतु की शुरत क्रपालू भगवान है दूसरा नहीं मृत्यु संसार वर्त मनी इस संसार में मरना ही मरना है इसका नाम मृत्यु लोग है मरना ही मरना प्रश्न उत्तर में आते हैं तो चीट है कि भगवान का हमने कभी कुछ बुरा तो किया नहीं भगवान ने हमाय साथ बड़ा-बुडा किया यह कई लड़का था उसको चीन लिया अब क्या उत्तर उनको दे इतने मोहांदकार में फशेवे अब क्या उनको उत्तर दे तुम्हारा लड़का था तुम जान पाए तुम्हारी क्या शामत है कि तुम कुछ एक अंगोली की भी रचना करलो पुत्र बनाना तो बहुत बड़ी बात है तुम्हारी अंगोली काट दी जाए तुम नई उसको प्रगट कर दो तो जाने कि तुमने पुत्र रचना किये अरे पागल वो भगवान का ही है जितने शमय के लिए यहाँ जो लीला के लिए आया कि अंतर ध्यान हो गया तुमने उशे अपना मान लिया प्रभू को अपना नहीं माना इसलिए तुम्हें शोक ये दंड तुम्हें मिल ला है ये तुम्हें दुख भोगना पड़ रहा है भागवत में श्री चित्र के तुझी के चरित्र में आता है कि उनके बहुत से रानिया थी बहुत से एक करोड एक करोड रानिया वो शंतान के लिए बहुत व्याकुल रहते थे किशी भी रानियसे गर्भ नहीं हुआ धर्म का अचरण करते थे शंतों पर भाव रखते थे तो एक दिन देवर्ष नारत जी और अंगिरा जी आए उनके इश मोह का नास करने के लिए कि तुम पुत्र की जो हट लगाय बेठे उब्रतिय ठीक नहीं आकर कहा कि राजन तुम जो उदास रहते ठीक नहीं यह पुत्र प्राप्ति की चाह का त्याक करो और श्री भगवान का भजन करो यह कुछ दिन का जीवन है पुत्र आदि लोकिक माननेता हैं लोकिक शम्मंद है उनका हमें ग्यान की ज़रुत नहीं समय क्योंकि मम्ता रतसन ग्यान कहानी बेर्थ होती है जो मम्ता सियुक ते उसके उपर ग्यान का प्रभावने पड़ता मुझे पुत्र चाहिए यदि आप हम पर कृपा करके आये हैं तो हमें पुत्र देजिए तो आपको पता होना चाहिए यहां स्रष्टी की कोई भी वस्तो एक रश्ट नहीं रहती है इसलिए प्राप्ती में हर्श होता है और विच्छों में सोक होता है तो आपको पता है आपको भी हर्श और शोक ही होगा पर मम्ता से जो युक्त होता है उसको ग्यान की बाते समझ मेरे है उसका आप जो कामना कर रहे हैं भगवान की कृपा से उसकी पूर्ती होगी, सबसे बड़ी जो रानी थी, वो गर्भवती हुई, शंतान हुई, बेटा, बड़ा हर्ष, अब तो जे भी राजदरवार से समय मिलता, सीधे बाग के बड़ी रानी के महल में, जो अन्य रानिया थी, वापस में बैट कर संगोष्ठी की, जिसे रसिकों की संगोष्ठी होती है, ऐसे प्रपंचियों की भी होती, कि अब तो राजा हमारी तरफ देखते ही नहीं, बोले आना, उनके बेटा हो गया हमारे बेटा नहीं, तो इसलिए हम सब को राजा की तरफ से दूर करने वाला यहीं तो है ना बेटा, मार देते हैं, बेटा मर जाएगा, तो फिर आगे चल कर हम सब से प्यार करेंगे, है शाई, तो जो धायमा शेवा में थी, तो रानिया ही थी, शाशन और प्रणुवन, दोनों ब्रतियों का प्रियोक करके उशेखा बालक को जहर दे दो, दूद में जहर दे दिया गया, कुछ समय के बाद बड़ी रानी अपने बच्चे को लाड़ दुलार करने के लिए गए, तो देखा श्याम बर्ण, जहर का प्रवा, अब हाहा कार्म। राजा व्याकुल होकर चित्र के तुझी आए, क्रिशा विलाप कर रहे हैं। जब किसी धर्मात्मा को कलेश होता है, तो महत्मा वहाँ जरूर पहुंच जाते हैं। या उनको महत्माव का स्योग दे दिया जाता है, यह भगवान की तरफ से होता है। फिर अंग्राजियो दिवर्शिनारत पधारे कहा राजन, तुमसे कहा था, यहां की प्रतेक वस्तु जो प्राप्थ होती उसमें हर्ष होता है। और चुकि नाशवान इसलिए जब नश्ट होगी तो शोक होता है। आप हमारी बात कुछ समझ नहीं पहे थे। आप समझ लीजिए। उनका मुझे उपदेश नहीं मुझे हमारे पुत्रशे बात करनी है। बात करनी है। अभी बुला देता हूँ। वो शामर्थ शाली महात्मा आकर्शन किया जीवात्मा उपस्तित। बहुत देखो ये तुम्हारे पिता तुम्हारे लिए कितने दुखी हो रहे हैं। आओ अपने शरीर पे आजाओ। अरे उनका महराज आप क्यों ऐसी मजाक की बात करते हैं। यह हमारा बाप है। कई बारे मेरा बेटा बना मेरी पत्नी बना इसको पता है। यह मेरा बारे कुछ समय के लिए अपने कर्म बंधन से जकड़ कर इसके पास आया था। मैं इसका पुत्र नहीं हूँ। ऐसे कठोर वचनों से बूले कि राजा को होश हो गया। अरे मैं जिसके लिए इतना रो रहा हूँ, हायाय कर रहा हूँ, कैसे बूल रहा है। अंतर द्यान जी वात्मा। बश उसी समय उनको वेराग हुआ। और भगवान संकर्शन के आराधना करके भगोश साक्षात कार क इस शंशार को हम शत्य मान रहे हैं, रिष्टेनातों को शत्य मान रहे हैं, क्यों? भगवान करे असदधाना पुरुशा, क्योंकि उनको मेरे पर श्रद्धा नहीं है, इसलिए उनकी यह दुरगती हुई, क्या दुरगती? वरतमान में सरीर से राग हो जाना, सरीर समंधिय से राग हो जाना शरीर भोगों से राग हो वरतमान में दुरगती है इसका परिणाम तो दुरगती है केवल दुरगती परिणाम है केवल दुरगती और प्राया हम सब इसी में पसे हुए